हाय फ्रेंड्स, जो नए व्यूअर्स हैं, जो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, उनसे सभी से रिक्वेस्ट है कि आप यह वीडियो जो देख रहे हैं तो आप सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। इसके पीछे एक कारण है कि आप जितने ज़्यादा सब्सक्राइबर होंगे उतना मेरा वीडियो यूट्यूब पर ऊपर जाएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के नज़रों में आएगा। तो सब्सक्राइब करने के बाद में सेकंड पॉइंट ये बोलना चाहूँगा कि आप उसे नए नए अगर से वीडियोज़ के आपके नोटिफिकेशन चाहिए तो आप बेल आइकॉन को क्लिक कीजिएगा। तो आज मैं जो grafting का जो प्रकार बताने जा रहा हूँ, यह विप grafting भी कहा जाता है, या टंग grafting भी कहा जाता है, या तो इसे जेड grafting भी कहा जाता है। अलग अलग तरीके से अलग अलग प्रकार के इसे नाम दिए गए। तो दोस्तों यहाँ जनरली आम में नहीं किया जाता, पर आम में भी करते हैं कुछ लोग, पर थोड़ा टफ होता है यह। तो मैं सजेस्ट तो नहीं करूँगा यहाँ grafting करने के लिए, लेकिन सेब के बागान वाले सेब के इसके लिए यहाँ टंग grafting या व्हिप grafting या जेड grafting यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। लेकिन एक फॉर your personal experience और पर्सनल नॉलेज आप कर सकते हैं। तो इसमें दोस्तों तीन से छः सेंटीमीटर लगभग आपको इस प्रकार जीरो से लेके आपको 45 डिग्री का लंबा कट स्लैंट लेना है, स्लैंट कट जैसे we grafting में करते हैं। उसके बाद में ये करने के बाद में आ, सेकंड कट आपको जैसे फर्स्ट कट आपने स्लैंट किया जीरो से लेके यानी तीन सेंटीमीटर से लगभग छः सेंटीमीटर यानी आप कर सकते हैं स्लैंट वाला, जैसे we grafting में करते जैसे यहाँ कर रहे हैं उस प्रकार का वो मेन स्टॉक में यहाँ जठर पेड़ पे किया जाता है, यानी जठर ब्रांच हो। फिर उस पर सेकंड कट जो है अपने सेकंड जो कट है वह लगभग वन थर्ड इस पर करना पड़ता है सेकंड कट। यहाँ पर मैंने ऊपर से ही कट कर दी है, वास्तव में देखा जाए तो थोड़ा पोर्शन छोड़ना पड़ता है। जैसे यहाँ चार सेंटीमीटर की कट है, मैंने तिरछी मारी, उसके बाद में आपको एक सेंटीमीटर पोर्शन छोड़ के वर्टिकल कट यानी खड़ा कट आपको तीन सेंटीमीटर का मारना है या सेकंड कट उसी में। तो यह मेन रूट पे हो गया। अब यहाँ जो सायन है इस पे भी उसी प्रकार का मारने का है, स्लैंट कट मारिए तीन से चार, वही सेम सेम साइज का, जैसे आपने वहाँ चार सेंटीमीटर का कट मारा है एक क्रॉस कट, उसी प्रकार का इस पे चार सेंटीमीटर कट मारिए। दूसरा कट अपन एक सेंटीमीटर छोड़ के दूसरा वर्टिकल कट दिया, उसी प्रकार इसमें भी आप एक सेंटीमीटर ऊपर से छोड़िए और एक वर्टिकल कट मारिए बारीक पतला इस प्रकार, और उसे आप हो सके तो ऐसा तिरछा आप छील सकते हो, और नहीं भी छिला तो कोई फर्क नहीं पड़ता, जो मैंने अंदर में छिला है इस प्रकार देखिएगा। उसके बाद में आपको वहाँ लकड़ी, आपको मोटी लकड़ी, मोटा पोर्शन जो है वहाँ ऐसा शिफ्ट कीजिएगा इस प्रकार। तो इस प्रकार यहाँ जेड टाइप का पोर्शन बन जाता है। उसके बाद में उन्हें आप मिला लीजिएगा और टाइटली आपको नीचे से ऊपर तक Polythene से कस लीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ कोले भाग पे, कोले ब्रांच पे यहाँ जनरली नहीं किया जाता, यहाँ थोड़े हार्ड पोर्शन पे किया जाता है। जैसे छः माह पुरानी ब्रांच है, चार माह पुराना पेड़ हो गया है, ऐसे पेड़ पे किया जाता है। एकदम आप जैसे रूट से सीड से निकला, ऐसे सीड से सीड से निकले हुए पेड़ पे आपको नहीं करना है। तो यहाँ करने के लिए आपको लगभग तीन महीने से लेकर आप छः महीने आठ महीने के ब्रांच पे यहाँ कर सकते हैं। तो इसके लिए आपकी मोटाई कितनी चाहिए, तो पेंसिल जैसी जाड़ी की मोटाई चाहिए, पेंसिल से थोड़ा छोटा रहा तो भी चल जाता है। अब इसको बांधने के लिए आपको फिफ्टी माइक्रॉन का Polythene बेस्ट Result के लिए लेना है। लेकिन अगर फिफ्टी माइक्रॉन का अगर से मोटा वाला Polythene नहीं मिला तो आप जीरो माइक्रॉन से भी कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, बशर्ते आपका इसमें टाइटनेस आना चाहिए। तो यहाँ टाइटनेस के लिए मैं आपको रेफ़र करूँगा हार्ड वुड पे, अगर से हार्ड जो पोर्शन है ऐसे पोर्शन के लिए 50 माइक्रॉन का Polythene है। अब यहाँ Polythene आपको कहाँ मिलेगा, मार्केट में Polythene हाउस में Polythene मिल जाती है। तो आपको यहाँ बोरी नुमा होता है, इसका मैंने वीडियो फुल वीडियो डाले हैं मैंने जीरो माइक्रॉन के Polythene की स्ट्रिप कैसी तैयार करने की, मेरे वीडियो playlist में जाइएगा। इसके बाद में आपको क्या पहना देने की है, तो इस प्रकार के आप तो पच्चीस से तीस दिन के बाद में आपको इसको ब्रांचिंग निकल जाएगी टोपी।